जस्पृत बुमरा की चमतकारी गिनबाजी की आज पूरी दुनिया दिवानी है जिस तरीके से बुमरा ने 6 विकेट लेकर अंग्रेजों को घुटने टेकने पर मजबूर किया अब अपने साथी खिलाडी की जमकर तारीव करते वे सुब्मन गिल ने जो बयान दिया है जो ब आप दूसरे टेस्ट मुकाबले में दूसरे दिन पहले ही एससवी जैसवाल ने 12 सतक लगा कर इतिहास रच दिया 22 साल के इस इवा खिलाडी ने जिस तरीके से पारी खेली है जिस तरीके सोनों ने 209 रन बनाए हैं अपनी सांदार पारी में जिस तरीके सोनों ने 19-4 के 7 छक्के लगाए आज उनकी दिवानी पूरी दुनिया हो गई है वही एससवी जैसवाल की लाजवाब पारी ही थी जिसके दम पर टीम इंडिया ने पहली पारी में कुल 396 रन बना पाए अब भारती गिनबाजों पर दरुमदार था कि इंग्लेंड की टीम को वो जल्दी से जल्दी आउट करे और आपको बता दे इसके बाद जस्पृत बुमरा की सांदार गिनबाजी के आगे अंग्रेजों ने घुटने टेक दिये आपको बता दे इंग्लेंड की पूरी टीम महज 235 रनों पर आल आउट हो गई जिसका पूरा का पूरा सुरे जाता है जस्पृत बुमरा को इस साल की सबसे खतरनाक ही और कर डालते वे बुमरा ने पहले ओली पोप को क्लीन बोल्ड किया इसके बाद बुमरा ने इंग्लाइन के कप्तान बेन स्टुक्स को भी कुछ उसी अंदाज में बोल्ड करके संसनी मचा दिये और इस मुकाबले में कुल 6 सफलताएं अपने नाम की बुमरा ने 5 मेडन डाले 6 विकेट लिये अब खुद उनके साथे की लाड़ी सुबमन गिल ने जस्पृत बुमरा पर बड़ा खुला सा किया है दिन का खिल खत्म होने के बाद गिल ने बुमरा को लेकर बयान देते वे कहा रोहित भाई जस्पृत बाई और मेरे बीच बात हुई थी कि जस्पृत बाई को गिंदबाजी पर लाया जाए जिसकी वज़े से जस्पृत बाई सफ़ा लो पाई वैसे उनको क्रेट डेना बिल्कुल भी मैं भूलूंगा नहीं क्योंकि सच में जस्पृत बाई ने इनक्रेडिबल गिंदबाजी की है वैसा वो सिर्फ वही कर सकते हैं जिस तरीके से ओलीफोप और बेनिस्टोक्स को उन्होंने बोल्ड किया है वो मेरी सर्वसिष्ट गिंदों में से एक हैं उन्हें छे विकेट लेने के लिए मेरी तरफ से धेर सारी सुपकाम नाए दोस्तो सुबन गिल ने बड़ा खुलासा किया है जहांपर उन्हें ये बता दिया कि रोहित सर्मा ने किस तरीके से जस्पृत बुमरा का इस्तेमाल किया जिसकी वज़े से वो छे विकेट ले पाए वैसे आपको क्या लगता है जस्पृत बुमरा और जेम्स इंडर्सन में से महान गेंदबाच कोन है आप अपनी राय हमें नीची दिये गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा और ऐसी ही सांदार खबरों के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना अलकुल ना भूलिएगा धन्यवाद